सुनील गवसकर को आई इस खिलाडी की जाद कहा मैं होता तो उसे फ्लेइंग 11 में जरूर मौका देता नमस्कर दोस्तों भारत और न्यूजिलेंड के बीच आई सी सी विशब टेस्ट चेंपियन शिप का खितावी मुकाबला खेला जा रहा है इंगलेंड के सौट हैम्टन में खेले जा रहे इस मैच में अव तक के खेल में सबसे बड़ा जोगदान खराब मौसम का रहा है जिसने इस मैच का मज़ा अव तक तो पूरी तरह से खिरकरा किया हुआ है और इसी बीच मैच चरी जर्व डेव पर पहुँच गया मैच के पांच में दिन के खेल में मौसम साख रहा जिसमें भारत ने निउजिलेंड की पारी को 200 अनंजा रनों के स्कोर पर समेट दिया और एक बड़ी लीड लेने से रोक दिया तो वहीं भारत ने दिन के खेल की समापती तक दो विकेट पर 64 रन का स्कोर बना लिया है पिछ पर भूवनेशवर कुमार कैसा कर सकती है ये हर कोई जानता है इसी तरह से भारतिय टीम के पूरव महान बले बाजा सुनील गवसकर को भी भूवनेशवर कुमार की जादाई है सुनील गवसकर ने कमेंटरी के दरान भूवी को काफी मिस किया और उन्होंने साफ शब्दों में कहा की जून के महीने में इंगलेंड की पिछ पर भूवी बहुत जरूरी होते है सुनील गवसकर ने कमेंटरी के दरान पांच में दिन कहा की इंगलेंड में जून के महिने में वरेश होती है और अपनी सविंग कराने की जोगता के साथ था भूबनेशवर कुमार इस मैच में बॉलिंग के लिए एक परफेक्ट गेंदवाज होते सुनील गवसकर ने आगे कहा भूबनेशवर कुमार आईपियल में खेले थे और ऐसी कोई बात नहीं थी कि उन्हें चोट हो भूबी ने सितंबर अक्तूबर में आईपियल से नाम वापस लिया था लेकिन इंगलेंड दोरे के लिए वो उपलवद थे मैं उन्हें विशवर टेस्ट चैंपियन शिप के फाइनल के लिए टीम में जरूर शामिल करता क्योंकि ये जून के महीने में खेला जा रहा है दोस्तो अगर आपको हमारी जे जानकर यच्छी लगी तो कमेंट करते बखाएं लाइक और शियर जरूर कीजिए और आगे भी ऐसी खबरे देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें क्योंकि हम हर रोज ऐसी खबरे आपके लिए लगते रहते हैं धन्या वाद